नमस्कार इस वीडियो में मैं आपके साथ बेहद इंपोर्टेंट बाते करने जा रहा हूँ बहुत सारे लोग हैं जिनके पास ऐसा लगता है कि नौलिज बहुत है किताबों की लेकिन एक सदबुद्धी यानि कि विश्टम की कमी उनको जीवन में रोक देती है यद पि उन्हें लगता है कि वो बहुत educated है पर उन्हें ये भी लगता है कि वो उन निर्णें को नहीं ले पा रहे हैं जो उनके लिए आवशक है चाहे वो पैसा कमाने का निर्णे हो अपने आपको सुखी रखने का निर्णे हो अपने रिष्टों को बहतर करने का निर्णे हो आगे बढ़ने का निर्णे हो जीवन को खूबसूरत बनाने का निर्णे हो कई बार उन्हें लगता है कि उन्हें एक guidance की अवशकता है यानि कि उनके अंदर एक मार्ग दर्शक बैठा तो है पर वो उन्हें guide ही नहीं कर पा रहा है कई बार उन्हें ये भी लगता है कि उन्हें अपने लक्षों का पता है लेकिन overall जिन्दगी का जो उद्दिश है वो नहीं मिल रहा है सब कुछ पाकर भी वो खालीपन के शिकार हैं यही कारण है कि आपको ऐसे बहुत सारी लोग मिलेंगे जिनके पास बहुत सारा धन है लेकिन वो रातों की नीदे खराब करें बैठें और यहां तक की वो depression के शिकार हो गए हैं कई लोग तो आत्मत्या करने पर तुले बैठें कई बार हमें लगता है कि हम अच्छा खाना खा रहे हैं अच्छे माहोल में रह रहे हैं लेकिन फिर भी हम अंदर से पूरी तरह से स्वस्त नहीं हैं हम अच्छी किताबे भी पढ़ रहे हैं फिर भी हमें inner well-being नहीं मिल पा रही है पता है इसका कारण क्या है इसका एक ही कारण है कि क्योंकि आप दो चीजों के बारे में पूरी तरह से नहीं जानते एक है आपकी higher self और दूसरा है universe अगर आप इस वीडियो में higher self के बारे में जानकर universe के इस बारे में थोड़ा सा और जानते हुए इन दोनों को connect करना सीख लेंगे तो जितने भी मसले आपके जीवन में चल रहे हैं चाहे वो health के हैं, रिष्टों के हैं, पैसे के हैं, आपकी खुशी के हैं, दुख के हैं जितने भी मसले हैं, उन्हें आप resolve कर सकते हैं है ना कमाल की बात तो चलिए इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन चीज़े शेयर करूँगा नमबर एक, आपकी higher self क्या है जिसे आप कह सकते हैं कि आपकी जो दिव्यस्वे, यानि कि दिव्यस्व क्या है उसे हम कैसे गेन कर सकते हैं दूसरा यूनिवर्स क्या है जिसको हम ब्रहमांड कहते हैं तीसरा, हम अपनी higher self के साथ यूनिवर्स को कैसे connect करें या यूनिवर्स के साथ higher self को कैसे connect करें और इसके फाइदे क्या होंगे हमें ये भी जानना होगा शुरू करने से पहले मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर भी करिएगा एक एक पॉइंट को मेरे साथ सुनिएगा जुड़िएगा पहली तो बात ही है कि जब हम हायर सेल्फ की बात करते हैं तो आपको एक चीज समझनी होगी बहुत ही सिंपल शब्दों में अगर आप इन्हें किसी आप कह सकते हैं कि किसी सत्संग में सुने तो हो सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी बाते हों जो आपके सर से गुजर जाएं यानि कि आपकी समझ में ना है लेकिन मेरा काम है कि चीजों को बहुत ही आसान बनाना आपके पास अपनी एक व्यक्तिगत चेतना है जो इस शरीर के परे है जो आपके पजशन्स हैं जो आपकी एगो के साथ सम्मंद रखती हैं उनके परे भी आप कोई है अगर कभी आपने अपने आपको एक दरपन में देखा है और वो कालपनिक दरपन हो जिसमें आप अपने शरीर को ना देखें अपने ड्रेसिज को अपने आभोशनों को ना देखें तो उस समय उस दरपण में आप क्या देख रहे होंगे वह कौन है वही आपकी inner self है लेकिन अगर मैं यह कहूं कि आपकी inner self के परे आपकी एक higher self भी है जिसको आपने नहीं ढूंडा तो समझ लिजेगा कि आपकी ego से परे आपके distorted self image के परे भी आपकी एक और सेल्फ है जिसे आपने अभी तक नहीं डूंडा याद रखेगा उसे ही हम कह सकते हैं कि जो beyond ego हमारी सेल्फ है उसको ही हम दिव्य आई मीन स्वे यानि कि दिव्य सेल्फ कह सकते हैं जहां तक हमारा युनिवर्स का सवाल है तो अगर आप टेक्निकली देखें तो युनिवर्स में चार चीजें आपको मिलती है युनिवर्स में space मिलता है समय मिलता है और energy मिलती है और energy से converted matter मिलता है जो भी चीज़ आपको दिखाई दे रही हैं इसे हम material कहते हैं जो matter word से बना है लेकिन ये सारी चीजे तो physics की है physics से परे अगर आप युनिवर्स को देखना चाहते हैं तो आपको उपनिशदो वेदान्त को भी समझना होगा युनिवर्स बेसीकली एक energy का स्वेरूप है यानि कि वहाँ पर एक उर्जा है जिसे हम कई बार ब्रहमांड ये उर्जा कहते हैं इसकी खास बात ये है कि ये है उर्जा हर एक चीज का material है raw material है जो भी चीज बनती है वो इसी raw material से बनती है जो भी चीज इस दुनिया में बनी है जिन चीजों को भी परियोगा आप कर रहे हैं वो सब चीजें इसी raw material से बनी है इसकी खास ये भी पाई गई है quantum physics के expert ने पाया है कि ये हमेशा dynamic है और इसका अपना एक thought है इस thought को लेकर ये अपने rules को पूरी तरह से define भी करता है और execute भी करता है नीम का पेड कड़वा ही होगा उसके फल एक particular समय पर या मोसम पर आएंगे साइकल पर आएंगे वैसे ही दूसरा अगर आम का पेड है तो उसी समय पर फल देगा जैसे बाकी आम के पेड दे रहे थे है ना का खास बात इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आपने किस परजाती का आम बोया है यानि कि वो एक रूल के तहत चल रहे हैं इतना भी नहीं पाया गया इससे भी आगे यह पाया गया है कि यह विचाइब जो एन उर्जा है यह हमारे थोड के साथ हमारे विचारों के साथ इसका पूरी तरह से एक जुडाव होता है जो चीज भी हम सोचते हैं एक इंटेंशन रखते हुए एक विचार रखते हुए और एक इंटेंसिटी उसको देते हुए यानि कि तीवरता देखते हुए अपनी इमोशन्स की तो यह युनिवर्स उस बात को सुनता है और उसको पूरा करने के पूरी कोशिश करता है और अगर हमारा उसमें डाउट नहीं है तो वो सारे अफसर पैदा कर देता है ताकि वह चीज आपकी जवन में पूरी हो जाए इसलिए कहा जाता है कि तुम वही बनते हो जो तुमारे विचार होते हैं तो बेसिकली हमने अब यूनिवर्स को भी ढूण लिया है और हमने सेलफ इमेज को भी अपनी हाइर सेलफ को ढूण लिया है अगर आप एक बार अपनी हाइर सेलफ को इस उर्जा के साथ जोड़ना शुरू कर दें जिसको आप ब्रहमांड ये उर्जा कहते हैं तो पहली चीज़ तो आपको एक विशेश परकार की wisdom मिलती है क्योंकि आप याद रखेगा जो आपके subconscious के अंदर intellect है वो तो वो intellect है जो आपको university ने दिया है यो जो आपको schools ने दिया है लेकिन उसके परे भी कुछ ने कुछ इस intellect के परे भी कुछ और है जिसको हम wisdom कहते हैं यानि के सद बुद्धी कहते हैं लेकिन याद रखे का ये सद बुद्धी आपके subconscious में infinite यानि के असीमित तभी हो पाएगी जब ये असीमित शरोत से मिलेगी और इसके लिए जो एसीमित शरोत है वो वही है जिसको हम universal energy कहते हैं जिसके अंदर एक थोट है जिसके अंदर कुछ नियम है जिसके अंदर energy है और जिसके बहुत सारे गुण है पहला तो गुण यही है कि हर एक चीज में विद्धवान है हर एक चीज को वो penetrate करता है permeate करता है हर चीज को चलाने का उसके पास एक तरीका है और हमारे थोट को वो सुनता है तो अगर आप अपने जीवन में अपने business में अपने पैसे में अपने रिष्टों में अपनी life में कहीं रुके हुए हैं stagnant हो गए हैं अब आपको कोई किसी guide किया वशकता नहीं है पर याद रखिएगा the best guide lies within you जो आपका सबसे बहतरीन mark दर्शक है वो आपके अंदर ही है उसके साथ जुड़ना सीखिएगा जुड़ने का तरीका क्या है वो भी मैं आपके साथ share करूँगा दूसरी चीज है guidance अगर आपको कई बार लग रहा है कि आपको रास्ता नहीं मिल रहा है तो कई बार उस रास्ते को दिखाने वाला mark दर्शक आपके अंदर बैटा हुआ है और वो mark दर्शक बेसिकली आपके लिए असीमित संभावना ही दे सकता है असीमित अवसर दे सकता है लेकिन उस guide का नाम या उस mark दर्शक का नाम university है वही energy है उसके पास वो सारे थोट हैं जो आपको आपकी destination तक ले जाने के लिए आपको चाहिए वो सारे थोट उसके पास हैं पर अगर हमारा उसके साथ connection ही नहीं है तो फिर वो थोट हम तक नहीं आपाते हैं इस connection को यद पी मैं बीच में बता देता हूँ हमारी ego रोक देती है अब सवाल उड़ता है कि इसके अलावा और हमें क्या-क्या मिलेगा तीसरी चीज़ है कि जब भी आप अपने purpose को नहीं ढूंड पा रहे हैं जीवन के यानि के आप एक grant विजिट पर आए हैं एक बड़ी विजिट पर इस प्रत्वी पर आए हैं और इस विजिट पर आने के बाद इस प्रत्वी पर आने के बाद आप confuse हो गए तो फिर कैसे आनंद लेंगे सोचिए कि आपने पूरे एक साल तक अपनी प्लान किया कि आप किसी जगह पर जाएंगे और आठ दिन बिता कर आएंगे वो शिमला हो सकता है वो आपके लिए मसूरी हो सकता है वो दूसरा शहर हो सकता है जहां पर आप गए आपने पूरे एक साल तक प्लान किया आपने लिए बढ़ी ड्रेसिस सिलवाई और उस जगह पर जाकर आप जाते कन्फ्यूज हो गए पहले दिन कन्फ्यूजन को ठीक करने के बजाए आप और अधिक कन्फ्यूजन में पढ़ गए दूसरे दिन तीसरे दिन और अधिक कन्फ्यूजन छोतरे दिन और अधिक कन्फ्यूजन पता है आपका हाल क्या होगा आप उस जगह पर जाने से डरने लगेंगे उस जगह के नाम से आपके अंदर एक आत्म गलानी आएगी यही तो हमारे जीवन में हो रहा है हम यहाँ पर एक विजिट पर आये हैं और हमें यहीं नहीं पता हम यहां क्यों आये हैं और हम हैं कौन और हम यहाँ पर करने जो भी कुछ कर रहे हैं क्या वो हम सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं अगर हमें इसी कही अंदाजा नहीं है तो निशित रूप से ये वही का पूरी तरह से वही उधारन हो गया, वह एक्जामपल हो गया कि आप किसी जगह पर गए जो आपकी मनपसंद जगह थी और वहाँ पर आजाकर आप कन्फियूस हो गए है एक चीज़ और भी कई बार लोग कहते हैं कि साब बहुत सारे लोगों को इंट्यूशन आती है पर मुझे नहीं आती आप को इंट्यूशन कैसे आएगी, अगर आप अपनी सेल्फ को जोड ही नहीं पा रहे हैं यूनिवर्सल सेल्फ के साथ यहनी के मैं एक बूंद पानी हूँ और इस पानी को एक नेचर चाहिए, इसकी एक प्रकरती होनी चाहिए और इस प्रकरती के लिए निश्चित रूप से मुझे एक पानी की जिल से जुड़ना पड़ेगा वो झील कैसी ओनी चाहिए, अगर मुझे अपने पानी में सॉल्ट देना है तो मुझे सॉल्टी लेग के पास जाना होगा, लेकिन अगर मेरे पास जो बूंध पानी की, वो स्वच्छ हो तो निश्फित रूप से स्वच्छ लेग के पास जाना होगा, इसलिए याद रखेग जब भी आप खूबसूरत संदेशों को प्राप्त करना चाहते हैं तो ये संदेश युनिवर्स में घुम रहे हैं आपके लिए इनको साइंस भी मान चुकी है सिंक्रोनिसिटी कहते हैं इनको ये तभी मिलेंगे जब आप इसके साथ जुडेंगे इसलिए जुड़ना जरूरी है और इसके बात सबसे बड़ी बात है कि अगर आप इंटरनली खुश नहीं है तो आप नाखुश जरूर है ठीक है ना और अगर आप अनहपी है इंटरनली तो आप अपनी हायर सेल्फ को युनिवर्सल सेल्फ के साथ जोड़ना सीखिए अब आपका सवाल होगा कि मैं कैसे जुड़ूँ कुछ चीजों को मैंने स्टड़ी किया यद्दिपी मैं बहुत सारी चीजों को स्टड़ी करके अपने उपर भी लागू करने की कोशिश करता हूँ कुछ रह भी जाती है पर जो भी मुझे बहुत खुबसूरत चीजें मिली हैं और जो करने के लिए बहुत आसान है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा मैं ये तो नहीं कहूँगा आपको कि आप घर बार छोड़ कर आप अपने बहुत अच्छे एक बिजनेस परसन हो सकते हैं आप अपना काम करते हुए अपनी हायर सेल्फ को एक बार कनेक्ट करिए और जो भी आप जीवन में कर रहे हैं उन्हें बहतर तरीके से करिए पहली चीज है जो चीज आपको करनी चाहिए में च्छे या साथ चीज़े आपके साथ शेयर करूँगा अगर आप अपनी हायर सेल्फ को इस युनिवर्सल एनरजी के साथ जोड़ना चाहते हैं तो आप माइंडफुलनेस को प्रेक्टिस करना शुरू करिए माइंडफुलनेस का मीनिक है कि आपको वर्तमान के पलों में जीना सिखना होगा हमें पता ही नहीं से चलता है कैसे हमारा रोज एक दिन गायाब हो जाता है कुछ भी पल कई बार हम अपने साथ नहीं होते और अब तो इतनी बुरी हालत हो गई है कि आप अपने मोबायल को स्क्रोल करते करते घंटों बाद आपको पता चलता है कि आप आपके आँके दुखने लगी है और आप कहां से चले थे आपने पहली बार कहां से स्क्रोल शुरू किया था और डीप जाते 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 कि आप कितनी चीजों को किया, कितने garbage को आप ले चुके हैं यानि कि आप खोच चुके हैं आप उस तरह के व्यक्ति हो गए हैं जो एक deep sleep में हैं खुली हुई आखों से ये तो वही वाली बात है कि आप जीतो रहे हैं पर समय का आपको बिल्कुल भी बोध नहीं हैं आप साच मिनट के लिए बैठिये और सोचिए कि इस समय इस पल को मैं कैसे experience करना शुरू करूं यह बहुत आसान है आप कई बार सिर्फ अपनी बोड़ी को experience करना शुरू करें इस समय मेरे घुटनों में क्या चला है इस समय मेरी lungs में क्या चला है इस समय मेरा heart कैसा feel कर रहा है इ इस समय मेरे पैरों के पंजों से लेकर सर की चोटी तक कौन सी feelings चल रही है इनको एक बार महसूस तो करना शुरू करिए आप पाएंगे कि suddenly आपको नया आभास होना शुरू हो गया है आप पहली बार अपने moment के साथ जुड रहे हैं इस काम को करना शुरू करिए और इस काम को करते करते धीरे धीरे आप meditate करना शुरू कर देंगे यानि के meditation की अवस्ता में पहुंच जाएंगे आप meditation भी करना शुरू करें तो mindfulness and meditation आपकी higher self को धीरे धीरे जोड़ना शुरू करेगा पहले तो आप ही के साथ आप consciously तो जानते ही नहीं अभी कि आपके पास एक खजान को आपने table बना के रख दिया है या एक stool बना के रख दिया जिसके उपर बेकार के कपड़े बेकार के कागज और कुछ I mean बेकार की सामान रखा हुआ है जबकि उसमें करोड़ रुपे हैं यही हो रहा है हम लोगों के साथ दूसरी चीज है आपको nature के साथ connect करना चाहिए ज आप पोदों के साथ बैठिये कभी घास के साथ बैठिये जब आप ऐसा करना शुरू करेंगे तो पहली बार याद रखे का आप उसी के पार्ट हैं वो जो आपको एक खुबसूरत energy वहां से मिल रही है उसका ऐसास आप नहीं कर सकते बहले ही आप करोड़ रुपे कमा लें करोड़ रुपे से एक बड़िया आई मीन आप लिकर की बोटल तो खरी सकते हैं लेकिन जो शान्ती जो togetherness आपको नेचर के साथ मिलेगी वो कभी नहीं मिलेगी वहां से आपकी higher self जो है वो satisfy होती है तीसरी चीज़ आप intention setting करें यह नहीं कि आप अपनी intention को बताना शुरू क करें universe को और ऐसा बताते हुए एक गलती कभी ना करें आप कभी यह मत सोचे का मैं किसी का बुरा करने वाली intention को सोचूंगा आप हमेशा इस तरह से सोचे जिस चीज में दुनिया का भी भला हो और दुनिया के भले होने के साथ साथ आपकी भी भलाई हो और उसे इस तरह से स को शो करना शुरू करें आभार व्यक्त करना शुरू करें जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो quantum physics के अनुसार आप उन घटनाओं को universe को बनाने के लिए मजबूर कर रहे होंगे positively इस काम को जरूर करिएगा नेक्स चीज जो आपको करनी चाहिए वो है आपकी breathing याद रखेगा breathing में ही आपके प्राण है यह बहुत ही important चीज है जब आप अपने breathing के उपर focus करते हैं और अपनी breathing को observe करते हैं तो आप अपनी ego को पहली बार अलग रखते हैं आप अपने aim को एक तरफ रख देते हैं उस समय जब धीरे धीरे आप अपनी breathing के साथ जुड़ते हैं तो आपको धीरे धीरे बाहरी world से disassociation मिलना शुरू हो जाता है अलगाव आना शुरू हो जाता है आपको ये भी नहीं पता चलता है कि आपके पास आपका शरीर कहा है देहिक देविक भोतिक तापा राम राज का हो गमंड नहीं था जब भी आप अपनी breathing के साथ जुड़ते हैं आप इन तीनों गमंड से दूर आ जाते हैं पहली बार जब आप घमंड को तोड़कर बाहर के बेकार के clutter को छोड़कर internal world के साथ जुड़ते हैं तो ये वही moment है जब आप अपनी higher self image को guide कर रहे हैं कि वो अपन create करें एक संकेत create करें कि ये universal energy किसी संकेत के रूप में आपको दिखाई दे रही हैं यहां पर मैं कई बर लोगों को God of Miracle के बारे में भी बताता हूँ इसके बारे में आप भी जान सकते हैं मेरी free workshop में ये free workshop का link मैं नीचे दे रहा हूँ awaken the God of Miracle ये miracle retreat मेरी तीन वक्षोप के link मैं नीचे दे रहा हूँ और एक book का भी उसको भी आप enjoy करिएगा लेकिन जब मैंने आप से कहा कि कैसे connect feel करें तो connect feel करने के कुछ एक तरीके मैं आपको miracle retreat में बताऊँगा ये 8 बड़े तरीके हैं जब आप अपनी higher self को universal self के साथ पावर के साथ जुड़ सकते हैं जिसके साथ जुड़कर आपको यूँ समझिए कि जीवन का एक खूब सुरत मौका मिलेगा जीने का इसके साथ जब भी आप अपनी higher self को enjoy करना चाहते हैं तो वो एक तरीके से मिलती है वो है आपकी kindness यानि कि आप दिन में एक एक्ट जरू कर आप unprivileged लोगों को दे कर देखेगा आपको बहुत अच्छा लगेगा इतना भी नहीं तो आप किसी अनाथाले में जाकर कुछ देर बिताईए उन बच्चों के साथ किसी old day जो में जाईए और वहां पर senior citizens हैं जो इंतजार कर रहे हैं बाहर के लोगों का यानि कि इस द वो पहली बार connect feel करते हैं universal self के साथ यह बहुत important है यहां से आप अंदर के आदमी को यूं समझ लिए गंगा जल का एक खूबसुरत बात दे रहे हैं सनान दे रहे हैं और सबसे last में मैं बताऊंगा वो यह है कि आप self reflection को enjoy करना शुरू करें यह शब्द आपके लिए नया हो self reflection का मतलब है कि अपना खुद का परती बिम्ब बनना शुरू करें परती बिम्ब बनने का मतलब यह है कि आप कई बार बैठें दूर से देखें अपने आपको observe करना शुरू करें कि आपका आनंद कहां से आ रहा है आप observe करना शुरू करें कि आप किन चीजों में मस्ती ले बार्ड मिल रहा है जब आप इन चीजों को ढूंड लेंगे तो धीरे धीरे आपका माइंड आपको गाइड करने लगेगा कि आप उन कामों को करना शुरू करें आपके अंदर जो हायर सेल्फ है वो बेसिकली आपकी स्परिट है जिसे आप जीने की शक्ति कहते हैं वो जीने कंशिसनेस से आप उसको पूरी तरह से एक एक तरह से उसको ढूंड ना शुरू करें कि वो क्या चाहती है यह आपके पास कुछ एक जन्मजात डिजायर से हैं आपके पास आप खुश रहना चाहते हैं आप लोगों के साथ जुड़ना चाहते हैं आप दुनिया के लिए को करना शुरू करिए थोड़ा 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 समय निकलेगा और फिर आप पाएंगे कि जितना समय आप इन खुबसूरत चीजों में दे रहे हैं उतने ही कम समय में आप यू समझे कि जितना समय आपको लग रहा है कि आप यहां खराब कर रहे हैं यू समझे कि यहां से जो एनरजी मिलेगी वो आपके धन को कई गुणा बढ़ा देगी, आपकी सेहत को कई गुणा अच्छा कर देगी, आपके रिष्टों को कई गुणा बढ़िया कर देगी, बस इतना सा करिए कि आप इन rules को follow करना शुरू करें, आपको ये वीडियो कैसी लगी, जरू झाल झाल